इस माह के प्रारंभ से कोविड संक्रमण की बढ़ती रफ्तार को देखते हुए मध्य प्रदेश शासन गृह विभाग मंत्रालय भोपाल के आदेशानुसार इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह जी द्वारा आयोजित क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी की बैठक में निर्णय लिए गए कि इंदौर शहर में पूर्व रविवार अनुसार आगे आने वाले प्रत्येक रविवार को तत्काल लॉकडाउन होगा। अर्थात शनिवार रात दस बजे से सोमवार सुबह छह बजे तक लॉकडाउन प्रभावशील रहेगा। लॉकडाउन अवधि में दवाई की दुकान, अस्पताल, इंदौर एवं पीथमपुर की औद्योगिक इकाइयों से संबंधित समस्त गतिविधियों, बीमार व्यक्तियों एवं सार्वजनिक परिवहन के यात्रीगणों की आवाजाही तथा परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल होने के लिए पूर्व अनुसार छूट रहेगी। यह कि अब रात्रि दस बजे के स्थान पर एक घंटा पूर्व अर्थात रात्रि नौ बजे समस्त कार्यालय, व्यावसायिक संस्थान जैसे दुकानें, रेस्टोरेंट आदि पूर्ण रूप से बंद किए जाने होंगे तथा विभिन्न रेस्टोरेंट बैठक कक्ष को रात्रि नौ बजे बंद किया जाकर उस रेस्टोरेंट के किचन से टेक अवे पार्सल रात्रि दस बजे तक दिए जा सकेंगे। दवाई की दुकान, अस्पताल, राशन की खेरची एवं थोक दुकानें, दूध डेयरी जैसे अत्यावश्यक संस्थानों को रात्रि नौ बजे बंद करने के प्रतिबंध से छूट रहेगी। विभिन्न छात्रों के हॉस्टल की मेस तथा छात्रों के टिफिन सेंटर भी नौ बजे के इस प्रतिबंध से मुक्त रहेंगे। समस्त धर्मों के धर्मस्थल तत्काल प्रभाव से पूर्ण रूप से बंद रहेंगे तथा श्रद्धालुओं एवं आमजनों का उसमें प्रवेश वर्जित रहेगा। धर्म स्थलों के अंदर परंपरागत रूप से दैनिक धार्मिक रीति रिवाज संपादित करने हेतु निर्धारित धार्मिक व्यक्तियों द्वारा ही किया जा सकेगा। किंतु इन धार्मिक रीतियों के संपादन के दौरान किसी भी श्रद्धालु अथवा आमजन का इसमें उपस्थित रहना इसमें प्रतिबंधित रहेगा। समस्त धर्मस्थलों के दरवाजे मुख्य द्वार बंद रहेंगे। क्षेत्रीय मजिस्ट्रेट एवं पुलिस को निर्देशित किया गया है कि इन निर्देशों का सख्ती से पालन करवाया जावे तथा अगर किसी भी धर्मस्थल में इन निर्देशों का उल्लंघन होना पाया जाता है तो वहां के प्रबंधक अथवा कमेटी के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष के विरुद्ध सुसंगत धाराओं में अपराध पंजीकृत करवाया जाएगा। आने वाले सभी धर्मों के सभी त्योहार घर में ही मन, रहकर मनाए जा सकेंगे। किसी भी प्रकार से चौराहों, सड़कों, कॉलोनी के सार्वजनिक स्थानों, खुले मैदान आदि में एकत्रीकरण होते हुए त्यौहार मनाया जाना अथवा झुंड या जुलूस के रूप में त्यौहार मनाया जाना आदि पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रहेगा। आने वाले सोमवार अर्थात उनतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को भी शहर में त्यौहार के कारण सभी कार्यालय एवं व्यावसायिक संस्थान बंद रहेंगे तथा रविवार की तरह सोमवार अर्थात उनतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को भी शहर में मजिस्ट्रेट एवं पुलिस द्वारा अनावश्यक आवाजाही पर कार्रवाई की जाएगी। सार्वजनिक स्थानों पर अथवा बंद हॉल में सभी प्रकार के धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनैतिक कार्यक्रमों पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध रहेगा तथा किसी प्रकार के धरना प्रदर्शन, जुलूस या एकत्रीकरण, ज्ञापन आदि पर भी पूर्ण रूप से प्रतिबंध रहेगा। शादी समारोह में वर वधु पक्ष एवं पुजारी आदि सहित कुल पचास व्यक्ति सम्मिलित हो सकेंगे तथा बारात निकाले जाने पर प्रतिबंध रहेगा। शादी स्थल पर बैंड बाजा एवं ढोल के दल द्वारा प्रस्तुति दिए जाने की अनुमति रहेगी।
इस प्रकार के शादी समारोह किए जाने हेतु पृथक से अनुमति की आवश्यकता नहीं रहेगी, किंतु अगर इसका उल्लंघन होता है तो संबंधित स्थल जहां शादी समारोह हो रहा है उसे आगे के कार्यक्रमों हेतु प्रतिबंधित किया जाएगा तथा ऐसे संस्थान सील किए जाएंगे। शव यात्रा में अधिकतम 20 व्यक्ति सम्मिलित हो सकेंगे तथा उठावना एवं मृत्यु भोज किया जाना पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रहेगा। रेस्टोरेंट में बैठकर खाना खाने पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध रहेगा, किंतु रेस्टोरेंट टेक अवे भोजन प्रदाय कर सकेंगे। जिम, स्विमिंग पूल, सिनेमाघर अग्रिम आदेशों तक पूर्ण रूप से बंद रहेंगे। समस्त क्लब के इंडोर इक्विटी पूर्ण रूप से बंद रहेगी, किंतु खुले मैदान, खुले कोर्ट में होने वाली स्पोर्ट्स गतिविधियां तथा मॉर्निंग वॉक आदि पर प्रतिबंध नहीं रहेगा। होटल के बैंक्वेट हॉल, मैरिज गार्डन के हॉल अथवा खुले में विभिन्न फार्म हाउस में किसी भी प्रकार की पार्टी, जन्मदिन मनाना, विवाह वर्षगांठ मनाना पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रहेंगे। जिले के समस्त पिकनिक स्पॉट पूर्ण रूप से बंद रहेंगे। दिनांक अट्ठाईस तीन दो हज़ार इक्कीस को शासकीय कोषालय एवं उप कोषालय तथा पंजीयन एवं उप पंजीयन कार्यालय खुले रहेंगे तथा इन कार्यालयों से संबंधित सभी व्यक्तियों एवं नागरिकों तथा सर्विस प्रोवाइडरों के आवागमन में कोई प्रतिबंध नहीं रहेगा। समस्त जुलूस, गैर मेले पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रहेंगे तथा इससे संबंधित त्यौहार भी घर में ही मनाए जा सकेंगे। यह देखने में आता है कि व्यावसायिक संस्थानों जैसे दुकान आदि में नाक तक मास्क पहनने का उल्लंघन संस्थान कर्मचारी अथवा ग्राहक द्वारा किया जाता है। अतः सभी दुकान एवं संस्थान मालिकों को निर्देशित किया जाता है कि यह उनकी जिम्मेदारी होगी कि उनके कर्मचारी अथवा उनके यहाँ आने वाले ग्राहक नाक तक मास्क लगाए हुए ही पाए जावें। इसका उल्लंघन होने पर ऐसे संस्थानों को क्राइसिस मैनेजमेंट समिति के लिए किए गए निर्णय अनुसार 24 घंटे के लिए सील किया जाएगा तथा 24 घंटे उपरांत छोटे संस्थानों में पाँच सौ रुपये तथा बड़े संस्थानों में एक हज़ार रुपये का अर्थदंड लगाते हुए उसे खोला जाएगा। इससे अधिक का अर्थदंड नगर निगम द्वारा नहीं लगाया जा सकता। समस्त निजी एवं शासकीय कार्यालयों में कार्यालय प्रमुख द्वारा दल गठित किया जाकर रुपये दो सौ का अर्थदंड मास्क ठीक ढंग से नहीं पहनने वालों पर अर्थात नाक के अथवा मुंह के नीचे मास्क होने पर लगाया जा सकेगा। बिना मास्क वालों पर चार सौ रुपये का अर्थदंड लगाया जा सकेगा। मास्क की जागरूकता हेतु विभिन्न सामाजिक धार्मिक संगठनों की सेवाएं ली जाने का निर्णय लिया गया है तथा विभिन्न मंदिर ट्रस्ट से भी अनुरोध किए जाने का निर्णय किया गया है कि वे निःशुल्क मास्क एवं सैनिटाइजर का वितरण जनहित में करवाएं तथा इसी प्रकार अन्य संगठनों के भी सार्वजनिक संस्थानों में निःशुल्क मास्क एवं सैनिटाइजर वितरण हेतु प्रेरित किए जाने का निर्णय लिया गया है। क्राइसिस मैनेजमेंट समिति के सम्मानित सदस्यों द्वारा यह भी निर्णय लिया गया कि इंदौर शहर में प्रत्येक वार्ड में वैक्सीन स्थापित करते हुए 45 वर्ष से अधिक के नागरिकों को प्रोटोकॉल अनुसार वैक्सीन करवाने हेतु भेजा जावे, क्योंकि वैक्सीन ही कोरोना का स्थायी इलाज है। ये आदेश तत्काल प्रभाव से प्रभावी हो चुके हैं। उक्त आदेश का उल्लंघन दंडनीय श्रेणी में आवेगा।